Audio Jungle. Audio Jungle.
संस्कारधानी दशहरा चल रहे समारोह में विशाल बैंड बाजे वाले परोस रहे अश्लीलता। जबलपुर शहर में दशहरा चल समारोह का अपना एक ऐतिहासिक महत्व रहा है। सभी दुर्गा समितियों के साथ एक बैंड दल भी गाजे बाजे के साथ विदाई समारोह में भाग लेता है। इस दशहरा चल समारोह में नियमों की धज्जियां उड़ाई गईं, जहां बैंड बाजा वाले अश्लील फिल्मों के गीतों पर धुन बजा रहे थे, तो वहीं कुछ बैंड वाले स्टेज पर अश्लीलता परोस रहे थे। सवाल यह है कि यह चूक हुई कहाँ से है। दशहरा चल समारोह में उस समय चूक देखने को मिली जब राजकुमार बैंड और विशाल बैंड की अश्लीलता का विरोध श्री श्रमजीवी पत्रकार संगठन के द्वारा किया गया। मंच से जैसे ही पत्रकारों की टीम ने इसे देखा, तुरंत इसका विरोध किया और पहले उन्हें समझाइश दी। जब बैंड वाले इसका विरोध करने लगे तब मोर्चा संभालते हुए पत्रकार सिमरन ने उन्हें सभ्यता, संस्कृति और परंपरा की जानकारी दी और साथ ही पुलिस प्रशासन और बैंड वालों को यह हिदायत दी कि अगर मंच से अश्लीलता बंद नहीं की गई तो आपकी लिखित शिकायत दी जाएगी। माता रानी के अपमान को देखकर जनता काफी आक्रोशित हो गई। वहां पर एकत्रित जनता को शांत कराते हुए पत्रकारों की टीम ने पुलिस प्रशासन को अवगत कराया, क्योंकि यहां पर माता रानी का अपमान किया जा रहा था। जहां झांकियों में माता रानी की मनोहरी प्रतिमाएं जा रही थी, ऐसे में विदेशी बालाओं को इस प्रकार से बुलाने का क्या औचित्य पर सवाल किया गया। और साथ ही विषय की गंभीरता को देखते हुए महिला पुलिस ने मोर्चा संभाला। उन दोनों विदेशी बालाओं को जैकेट और दुपट्टे पहनने के लिए को दिए। इसके बाद पत्रकार की टीम ने उन्हें जाने दिया और साथ ही यह भी बोला कि आगे जाकर ऐसा ना करें कि जैकेट उतार दी जाए। हमारी संस्कारधानी संस्कारों की धानी है और सभ्यता संस्कृति भी है।
शांति समिति की बैठक में कलेक्टर महोदय ने पहले ही कह दिया था कि जो भी गीत संगीत बजेगा वो धार्मिक बजेगा और इसके अलावा ऐसा कोई भी दृश्य ना हो, ऐसी कोई भी बात ना हो जिस पर कि किसी धर्म की या किसी धार्मिक भावना को ठेस पहुंचे। ऐसे में विशाल बैंड के द्वारा मंच पर सबसे पहले तो दो लड़कियां खड़ी की गई थी जिनकी ड्रेसेस जो थी वो आ, हमारे दशहरा चल समारोह को देखते हुए जो है वो शोभित नहीं हो रही थी। दूसरी बात यह है कि हम माता रानी की आराधना करते हैं नौ दिन और हम बच्चियों का पूजा करते हैं, हम नारियों का सम्मान करते हैं। ऐसे में दशहरा चल समारोह जो कि संस्कारधानी जबलपुर शहर का अपना एक गौरव है, उसका उसमें अगर मंच पर ऐसी लड़कियां खड़ी हैं जो कि आपके त्योहार पर, आपके श्रद्धा पर अगर प्रश्न चिन्ह लगाती हैं तो उसका विरोध लाजमी है। और जब मैंने देखा कि उनके स्टेज पर दो लड़कियां ऐसी खड़ी हैं जो कि माता रानी का एक तरीके से अपमान हो रहा था, तो हमने श्रमजीवी पत्रकार संगठन की ओर से आवाज़ उठाई और तुरंत उनको रोका और उसके बाद उनको हमने ये बोला कि अगर आप ऐसी लड़कियों को ऐसे चल समारोह में लेके जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारी धार्मिक भावना को ठेस पहुंचा रहे हैं और माता रानी का अपमान कर रहे हैं। और हमारी आवाज़ जब उठी तो सारी जनता ने उनको रोका और उसके बाद पुलिस प्रशासन में जो महिला अधिकारी थी।
जबलपुर से नरेंद्र कुमार की रिपोर्ट।
दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। धन्यवाद।